Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे STEROIDS के बारे में। तो हम सीखेंगे स्टेरॉइडल मेडिसिन के बेसिक USE के बारे में, साथ ही जानेंगे उनके DOSE के बारे में, सीखेंगे उनके side effect and warning and contraindications detail में आज के लेक्चर में। तो सीखे कि स्टेरॉइड दवा क्या होती है और ये मेडिसिन कौन से बीमारी में हम USE करते हैं। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for being PHARMAROCKS family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए STUDY MATERIAL, TEST SERIES और साथों साथ disease and medicine related course PHARMAROCKS की ऐप पर सीखे दवाइयों के बेसिक USE के बारे में, dose, side effect, warning and contraindication, affordable price में एक साल तक सरल भाषा में PHARMAROCKS के ऐप पर Android user Android app download करें, iPhone यूजर ऐप स्टोर से लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर 9016312020 नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो अब समझते हैं STEROIDS के बारे में। तो STEROIDS एक ऐसे क्लास के मेडिकेशन है कि जिनको हम एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स कर कहते हैं। तो एंटी इन्फ्लेमेटरी मतलब कि ऐसी दवाई है कि जो हमारे बॉडी के अंदर सूजन जो है वो कम करती है। यहाँ पे आप देखो ये वाले डायग्राम के अंदर, तो ये वाला जो आपका लेग देख रहे हैं तो वो वाला लेग हम कह सकते हैं कि नॉर्मल है, पर बाजू वाले लेग्स में आप देखो तो आपको वहां पर देखने को मिलेगी सूजन। तो ऐसी कंडीशन को ट्रीट करने के लिए STEROIDS जो है वो खासकर USE किए जाते हैं कि जो एक एंटी इन्फ्लेमेटरी मेडिकेशन के क्लास में आते हैं कि अगर आप उसकी फार्माकोलॉजी की स्टडी करो तो STEROIDS आपको एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स के कैटेगरी में मिलेंगी। और ये मेडिकेशंस के पास ऐसी एबिलिटी होती है कि वो क्या करती है, रिड्यूस करती है एंड ब्लॉक करती है जो केमिकल्स रिलीज होते हैं इन्फ्लेमेशन के दौरान, और इस तरह से ये इन्फ्लेमेशन मतलब कि जो सूजन को कम करती है। मतलब कि, अ, देखो कि समझो कि आपको इस जगह पे सूजन हुई है तो वो सूजन के लिए रिस्पॉन्सिबल जो केमिकल रिलीज होते हैं तो उनकी इफेक्ट को ब्लॉक कर कर देती है और उनका रिलीज जो है वो कम कर देती है ये स्टेरॉइडल मेडिकेशन की, जिससे ये मेडिकेशंस लेने के बाद सूजन जो है वो धीरे धीरे कम हो जाती है। ऐसा नहीं है कि स्टेरॉइड सिर्फ सूजन को कम करने USE किए जाते हैं, उसके अलावा भी उनके बहुत सारे नंबर ऑफ यूजेस है कि वो हम सीखते हैं आज के लेक्चर में। अब तो STEROIDS का उपयोग आप जाने तो सबसे पहले पुरुषों के अंदर हम जाने तो वो यौन हार्मोन्स को बढ़ाने के लिए जो है वो USE की जाती है। यौन हार्मोन मतलब कि जो, अ, टेस्टोस्टेरोन वगैरह होते हैं कि जो पुरुषों के अंदर जो उनके, अ, मेल हार्मोन्स जो हम कहते हैं स्पेशली, तो उनको इंक्रीज करने के लिए, उनको बढ़ाने के लिए स्टेरॉइड जो है वो खासकर USE किए जाते हैं। सेकंड हम देखें तो प्रजनन क्षमता को बढ़ाने के लिए कि जो इनफर्टिलिटी या फिर जो स्टडी रिलेटेड जो प्रॉब्लम होते हैं पुरुषों के अंदर, तो उसको बढ़ाने के लिए भी स्टेरॉइड यूज़ किए जाते हैं। फिर जो चयापचय की जिसको मेटाबॉलिज्म कहते हैं वो भी इन्हेंस करता है। साथों साथ जो हमारी इम्यूनिटी है उसको भी बूस्ट करने के लिए STEROIDS जो है वो यूज़ किए जाते हैं। जो एक रोग प्रतिकारक क्षमता जो हमारी कहते हैं उसको दुरुस्त करने के लिए, उसको बढ़ाने के लिए। पांचवा हम देखें तो मांसपेशी और हड्डियों का घनत्व बढ़ाने के लिए। तो यहाँ पे आप ये देखो कि जैसे ये बॉडी बिल्डिंग का जो एक प्रॉपर आप देख सकते हैं इमेज, तो इसमें क्या होता है कि आपकी जो मांसपेशियाँ मतलब कि आपके जो मसल्स होते हैं और आपकी जो हड्डियाँ मतलब कि बोन्स, तो उनकी डेंसिटी घनत्व को बढ़ाता है कि जिससे आप जो है वैसे बॉडी बिल्डर जैसा जो है वो फील करते हैं। बट इनके कुछ SIDE EFFECTS भी होते हैं जो हम आगे सीखेंगे। फिर दर्द निवारक के तौर पे भी ये मेडिकेशंस यूज़ की जाती है। साथों साथ दूसरे भी उसके प्रयोग है जैसे कि शरीर में सूजन कम करती है, और सूजन कम हो गई तो ऑब्वियसली जो पेन है, दर्द है, वो धीरे धीरे कम होता है। तो स्टेरॉइडल ड्रग्स के हम एग्जांपल देखें तो प्रेडनिसोलोन एक स्टेरॉइडल मेडिकेशन है, प्रेडनिसोन भी स्टेरॉइडल मेडिकेशन है। फिर जो आप Betamethasone USE करते हैं कि जिसके popular injection as well as उसके टैबलेट्स वगैरह, सॉल्यूशंस वगैरह भी आप यूज़ करते हैं, जैसे कि डेक्सोना के टैबलेट्स होते हैं, डेक्सामिथासोन जो हम कहते हैं, Betamethasone का जो ये फेमस मार्केटेड फॉर्मुलेशन है बेटनेसोल, ऐसे ही डेक्सोन अभी काफ़ी फेमस है। तो ये जो मेडिकेशंस जो है वो स्टेरॉइडल ड्रग्स है। उसके अलावा हाइड्रोकॉर्टिसोन है और मिथाइल प्रेडनिसोलोन है, डेफ्लाजाकॉट है। तो ये कुछ ऐसी पॉपुलर स्टेरॉइडल दवाइयाँ कि जो बहुत सारे अलग अलग मेडिकल कंडीशंस को ठीक करने के लिए यूज़ की जाती है। फिर यहाँ पे आप देखो तो प्रेडनिसोलोन भी पाँच मिलीग्राम के डोज में अवेलेबल होता है। तो उसका क्लासिफिकेशन हम देखते हैं कि कि स्टेरॉइडल मेडिकेशंस को हम कौन से अलग अलग क्लास में डिवाइड करते हैं। तो सबसे पहले फार्माकोलॉजिकली वो शॉर्ट एक्टिंग मेडिकेशंस कौन है, तो वो है हाइड्रोकॉर्टिसोन है, कॉर्टिसोन। फिर जो इंटरमीडिएट एक्टिंग कही जाती है स्टेरॉइडल ड्रग्स वो है प्रेडनिसोलोन है, प्रेडनिसोन है एंड मिथाइल प्रेडनिसोलोन। तो ये इंटरमीडिएट एक्टिंग कही जाती है। तीसरा क्लास बनता है उनका लॉन्ग एक्टिंग, मतलब कि वो लंबे समय तक उसकी इफेक्ट देती है, जैसे कि Betamethasone है, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स वगैरह है, डेक्सामिथासोन है, पैरामिथासोन है। और चौथा क्लास बनता है टॉपिकली एक्टिव। टॉपिकली मतलब कि उनके स्पेशली क्रीम्स वगैरह अवेलेबल होती है, लोशंस अवेलेबल होते हैं, जैसे कि बेक्लोमिथासोन के आप ऑइंटमेंट वगैरह, क्रीम वगैरह यूज़ करते हैं, उनके जेल वगैरह होते हैं कि जो स्पेशली सूजन वगैरह कम करने के लिए, एलर्जी वगैरह कम करने के लिए, स्किन डिसीज़ वगैरह हो उसमें भी यूज़ की जाती है। एज वेल एज हमारी बॉडी के ऊपर बाहर की ओर से सूजन है तो उसको भी कम करने के लिए टॉपिकली एक्टिंग या स्टेरॉइड यूज़ की जाती है। फिर बुडेसोनाइड करके है फेमस काफ़ी, फिर फ्लुओसिनोलोन एसिटोनाइड है, फ्लुओकॉर्टोलोन है एंड पॉपुलर में हम देखें तो डेक्सामेथासोन जो है वो काफ़ी यूज़ होता है, Betamethasone भी काफ़ी यूज़ होता है, as well as prednisone, prednisolone और मिथाइल प्रेडनिसोलोन के टैबलेट्स भी बहुत सारे अलग अलग मेडिकल कंडीशंस में यूज़ किए जाते हैं। तो और स्टेरॉइडल मेडिकेशंस के हम कुछ बेसिक यूज़ समझे तो जब एलर्जी वगैरह होती है तो उसमें भी समझे कि जो एंटीहिस्टामाइंस यूज़ नहीं हो रहे, एंटीहिस्टामाइन से एलर्जी रिलेटेड जो सिम्टम्स है वो कम नहीं हो रहे, तो उस वक्त आपके पास ये स्टेरॉइडल मेडिकेशंस के ऑप्शन रहते हैं। फिर किसी को ब्रीथिंग रिलेटेड प्रॉब्लम है, सांस लेने में डिफिकल्टी है, तो उस वक्त आप स्टेरॉइड में, और वो भी स्पेशली जो लॉन्ग एक्टिंग STEROIDS वगैरह जो होते हैं वो यूज़ किए जाते हैं। फिर जो आर्थराइटिस की जो हम कंडीशन कहते हैं कि जो गठिया रोग होता है, तो गठिया में भी ये STEROIDS जो है वो यूज़ किए जाते हैं। रूमेटॉइड रूमेटिक प्रॉब्लम्स जो होते हैं, रूमेटिक आर्थराइटिस वगैरह है, उसमें भी ये स्टेरॉइडल दवाइयाँ यूज़ की जाती है, जैसे कि प्रेडनिसोलोन है, मिथाइल प्रेडनिसोलोन। फिर जो बहुत सारे स्किन डिसीजेस होते हैं उसमें जो टॉपिकल स्टेरॉइडल ड्रग्स है वो यूज़ की जाती है। एलर्जीज की जो काफ़ी सीवियर हो जाती है तो उसमें भी ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है। फिर अस्थमा में भी ये मेडिकेशन यूज़ होते हैं, सीओपीडी में यूज़ होते हैं। ब्रेन के अंदर समझो कि सूजन हो रही है, स्वेलिंग हो रही है, तो भी स्टेरॉइड यूज़ किया जाता है। साथों साथ जो आई पेन होता है, आंखों के अंदर पेन होता है, दर्द होता है किसी सर्जरी के बाद, तो भी ये स्टेरॉइडल मेडिकेशंस के eye drops as well as उनके ऑप्थेल्मिक प्रिपरेशंस जो है वो यूज़ की जाती है। तो ये हो गया उनके कुछ बेसिक यूज़। साथ ही जाने कुछ एक पॉपुलर यूज़ है कि जो बैटनेसॉल है, कि जो एक स्टेरॉइडल मेडिकेशन है, तो लंग्स डेवलपमेंट के लिए यूज़ की जाती है, स्पेशली फीटस के अंदर। कि कई बार ऐसी मेडिकल कंडीशन प्रोड्यूस होती है कि प्री टर्म बर्थ का प्रॉब्लम होता है, और प्री टर्म बर्थ का जो प्रॉब्लम होता है कि जिसको पूर्व प्रसव की स्थिति कहते हैं, और ऐसी कंडीशन में समझे कि बच्चे के जो लंग्स है वो अच्छे से डेवलप नहीं हुए, या फिर उसका ब्रेन अच्छे से डेवलप नहीं हुआ, या फिर उसका हार्ट अच्छे से डेवलप नहीं हुआ, तो उस वक्त Betamethasone एज अ स्टेरॉइड जो है वो यूज़ किया जाता है कि जिसके जो बैटनेसोल इंजेक्शन होते हैं वो यूज़ किए जाते हैं कि उस वक्त आप जो है वो बेबी के लंग्स और उसके जो हार्ट है उसके ब्रेन वगैरह को डेवलप करने में ये इंजेक्शन काफ़ी हेल्प करता है। और वो स्पेशली तब दिया जाता है कि जब पूर्व प्रसव की स्थिति प्रोड्यूस होती है, ऐसा कोई रिस्क होता है कि जैसे कि मेम्ब्रेन रप्चर होता है या फिर एमनियोटिक फ्लूइड जो है वो धीरे धीरे कम होता जाता है, और ऐसी कंडीशन प्रोड्यूस होती है कि जो फुल टर्म होता है और फोर्टी वीक का, उसके बजाय अर्ली जो है वो डिलीवरी हो सकती है, तो ऐसे कंडीशन में भी ये स्टेरॉइड जो है वो यूज़ किया जाता है स्पेशली लंग्स डेवलपमेंट के लिए कि जब बच्चे का वेट काफ़ी कम हो, उसके लंग्स डेवलप नहीं हुए हैं, ब्रेन अच्छे से डेवलप नहीं हुआ या फिर हार्ट रिलेटेड प्रॉपर डेवलपमेंट नहीं हो, तो उस वक्त ये STEROIDS भी काफ़ी हेल्पफुल साबित होते हैं।
बाकी हम बात करें DOSE के, तो DOSE स्पेशली जब ये मेडिकेशन आप USE करते तो स्टार्ट किए जाते हैं लोअर DOSE से, कि जो भी उसका DOSE है, कि समझो कि पाँच मिलीग्राम का कोई मेडिकेशंस का टैबलेट वगैरह या इंजेक्शन है तो वो सबसे पहले वन से डे के तौर पे आप USE कर सकते हैं और ज़रूरत पड़ने पर ही उसका DOSE जो है वो आप USE कर सकते हैं और इंक्रीज़ कर सकते हैं। एंड और दिन में दो बार देते हैं तो वो डिवाइडेड DOSE में दीजिए कि पाँच एम जी देना है तो पाँच एम जी मॉर्निंग में दे सकते हैं और तीसरा दूसरा पाँच एम जी आप इवनिंग या फिर रात को दे सकते हैं पेशेंट को, कि जिससे एक डिवाइडेड DOSE में मेडिकेशन उसको पहुँचे। और ज़्यादा से ज़्यादा ट्वेल्व आवर्स का गैप रखना चाहिए दो DOSE के बीच में। बाकी आप इंडिविजुअली और मेडिकेशंस के हमारे लेक्चर तो है ही STEROIDS के ऊपर, तो वो आप देख सकते हैं उनके डिटेल DOSE की स्टडी के लिए। फिर इनके हम SIDE EFFECTS देखें तो एक्ने, अगर ये मेडिकेशन आप लंबे समय तक USE करते हैं तो व्रिंकल्स हो सकता है, एक्ने हो सकता है आपके स्किन के ऊपर, इंसोमनिया मतलब कि आपको नींद नहीं आएगी और रात को लेट तक आप जागोगे। तीसरी वर्टिगो मतलब कि इनके ओवरडोज या फिर मल्टीपल डोजेस के कारण या फिर लंबे समय तक USE करने से आपको चक्कर आ सकती है, आपका वेट गेन हो सकता है मतलब कि आपके बॉडी के अंदर वजन जो है वो बढ़ सकता है, और स्किन हीलिंग जो है वो इम्पेयर हो सकती है मतलब कि स्किन की जो हीलिंग प्रोसेस है वो आपकी जो है वो बिगड़ सकती है, डिप्रेशन में आप जा सकते हैं, आपका ब्लड प्रेशर इंक्रीज हो सकता है, हाइपरटेंशन मतलब कि ब्लड प्रेशर इंक्रीज होना। उसके अलावा हम देखें तो इंक्रीज एपेटाइट, आपकी भूख जो है वो बढ़ेगी और भूख बढ़ने के कारण आप ज़्यादा खाना खाएंगे और आपका वेट गेन हो सकता है as an side effect. Electrolyte मतलब कि हमारी बॉडी के अंदर जो इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं, कि समझो कि सोडियम होता है, कैल्शियम होता है, क्लोराइड वगैरह होता है, मैग्नीशियम वगैरह होता है, तो ऐसे जो मिनरल्स वगैरह जो होते हैं उनके इम्बैलेंस हो जाएगा, जो इलेक्ट्रोलाइट्स हमारे बॉडी के अंदर होते हैं। फिर न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम्स भी आपके बॉडी के अंदर डेवलप हो सकते हैं कि जिससे आपको नंबनेस जैसा फील हो सके या फिर न्यूरॉन से जुड़ी बीमारियां हो सकती है। और फीमेल अगर उनको लंबे समय तक USE करते हैं तो मेंस्ट्रुअल डिसऑर्डर हो सकते हैं, मेंस्ट्रुअल साइकिल एबनॉर्मल हो सकता है, फिर एबनॉर्मल हेयर ग्रोथ होगी, ये एक साइड इफेक्ट डेवलप होती है। ग्लूकोमा हो सकता है because ये मेडिकेशन आपके आंखों के अंदर इंट्राऑक्यूलर प्रेशर जो है वो इंक्रीज कर सकती है। फिर बोन या फिर मसल या फिर जॉइंट के अंदर पेन हो सकता है कि अगर आप लंबे समय तक ओवरडोज में USE करते हैं। ये बात होती है ओवरडोज की। रेगुलर जो प्रिस्क्राइब DOSE होता है उससे प्रॉब्लम नहीं होता, बट ओवरडोज या फिर लंबे समय तक USE करने से ये कुछ कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। फिर आपको पाचन तंत्र से जुड़ी बीमारियां हो सकती है जिसको गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल डिसऑर्डर हम कहते हैं, एंड जो स्किन की त्वचा रिलेटेड जो हमारे प्रॉब्लम्स भी आपको हो सकते हैं।
वार्निंग्स देखें तो पेशेंट काउंसलिंग करना ज़रूरी है और जानना ज़रूरी है कि पेशेंट को इनमें से कोई भी मेडिकेशन की एलर्जी ना हो, उसको किडनी रिलेटेड कोई प्रॉब्लम ना हो या फिर लीवर रिलेटेड प्रॉब्लम ना हो या फिर ये सब फेल ना हो कि किडनी फेलियर का पेशेंट ना होना चाहिए, लीवर फेलियर का ना होना चाहिए। उसी तरह से प्रेगनेंसी के दौरान भी आप उसको यूज़ करते तो प्रॉपर प्रिकॉशंस के साथ यूज़ करें। जैसे मैंने आपको बताया कि बेटनेसॉल यूज़ होता है, बट वो जब रिस्क की कंडीशन होती है कि प्री टर्म बर्थ का रिस्क है तो उस वक्त उसके बेनिफिट्स लेने के लिए यूज़ किया जाता है, वरना ये मेडिकेशन अगर समझे कि बच्चे की ग्रोथ नॉर्मल है, कोई भी ऐसे कॉम्प्लिकेशंस नहीं है तो यूज़ करने की ज़रूरत नहीं रहती। फिर जो किडनी रिलेटेड जो पेशेंट होते हैं उनको प्रॉपर प्रिकॉशंस के साथ आप यूज़ करें। किसी को हाइपर सेंसिटिव है ये मेडिकेशंस की, लीवर फेलियर है या फिर गैस्ट्रिक अल्सर का पेशेंट है तो भी ये मेडिकेशंस देने से पहले प्रॉपर जो है वो पेशेंट काउंसलिंग करना चाहिए। तो ये थे STEROIDS के बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन। तो ऐसे ही सीखे दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, डोज, उनके side effect, warning and contraindication एक साल तक सरल भाषा में अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऐप पर सीखे दवाइयों के बारे में, डिसीज एंड मेडिसिन के बारे में व्हाट्सएप कर सकते हैं nine zero one six three one two zero two zero पे, या फिर Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर nine zero one six three one two zero two zero number पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। Good luck and all the best.